आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ तीसौरी की रेस्पी शेयर कर रही हूँ Hello everyone, मैं हूँ वीजिया और मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है तीसौरी, basically मसूर दाल और फ्लेक्सिट इसे तीसी और अलसी भी बोला जाता है इसके लिए मसूर दाल चाहिए, यहाँ पर मैंने 500 ग्राम लिया है इतना ही मैंने 500 ग्राम यहाँ पर तीसी या अलसी जो भी आप बूलते हो उसको भी लिया है तो सबसे पहले हमें इस मसूर दाल को 2-3 बार पानी से अच्छे से वाश करने के पाद जब तक इसका वाइट वाला पॉडर निकलने जाता वाश कर लेना है और वाश करके इसको 5-6 गंटे यहाँ आप वहर नाइट शोक करके रग दीजे यह देखें इस तरह से मैंने मसूर दाल को रात में शोक करके रग दिया था और यह बिल्कुल अच्छे से भींग गया है इसे 4-5 गंटे में भी यह बहुत ही अच्छे से भींग जाता है लेकिन रात में भींगाने से एक फायदा होता है कि आप इसे सुबह फटा-फट से बना सकते हैं और इसे पूरे दिवन की धूप लग जाएगी तो यह आपकी पिसौरी जो है वो बहुत ही जल्दी ड्राइ हो जाएगी तो अभी सबसे पहले इस पानी को फिक देना है और से फिर से एक दो पानी अच्छे से वश कर लेना है और वश करके इसको किसी भी च्छनी पे च्छन देंगे और इसी तरह से कि मैं तaken भीए वेडाल को दो पानी से वाश करने के बाद मैं इस था में चान दिया है यह한पे तीसी को भी का क्ज़म के रहे कारइं इसोफ्ट बणकेत dernier कर ले यहां बिरी grand 15 में ठीसी को बड़ा इस बाद कर लेकर रिस ने कर लिए तो था डाल के और ग्राइंड कर लेना है और पानी इस में आप जितनाकम से कम ऐड़ कर सके उतना च्छा है क्योंकि यहां पेटर को पतला नहीं करना है अगर बैटर ज्यादा पतला हो जाएगा तो ती सौरी को सुखने में काफी टाइम लग जाएगा तो जितना कम से कम पानी में आप इस बैटर को पीश सके उतना अच्छा है मैं यहाँ पर अभी बिना पानी के पीश रही हूँ अगर जुरत लगे तो एक दो चमच पानी डाल के इस बैटर को पीश लूँगी और यह देखिए एक बैट की डाल पीश के रड़ी हो गई है इस तरह से चमच से आप मिक्स करकर के अगर ग्राइंड करेंगे तो बिना पानी के भी बहुती असानी से डाल पीश जाती है बस इसी तरह से आपको गढ़ा पीश के त्यार करना है और इसका कंसिस्टेंसी आपको अट데 को थोड़ा सा दर दरा रकना है तो भी इस बैटर को एक बड़ी से बड़तर में निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे दाल को पीश के रड़ी कर लेंगे और यह देखिए, यहाँ पर better के लिए यह घलक का पूल गया है तो अभी इसे दाल के बैटर में एड पर देना और इस बेटर से जब आप तीसोरी को बना के रड़ी करेंगे तो काफी खसता तीसोरी बनके रड़ी होगी यहाँ पर मैंने बेटर को 5-7 मिनट के लिए और यह बिल्कुल फ्लफी हो गया है तो इसको चेक करने के लिए आप इस तरह से पानी लीजे इसमें छोटी-छोटी से बड़ी तोड़ के एड़ करिए इस तरह से अगर आपकी बड़ियां पानी के उपर तैरती हुई दिखाई पड़े तो समझ जाएए कि आपका बेटर जो है वो बिल्कुल अच्छे से फ्लफी हो गया है और आप इस बेटर से अब तिसोरी को बना सकते हैं तो बेटर फ्यट्टी के बाद इस में कुछ मसाले आड़ करने हैं तो सबसे पहले इसमें एड़ करदेंगे टेस के अकॉर्डिंग नमक यहां पर यह हमारा तिसवरी का बटा रड़ी हो गया है, चलिए अब तिसवरी को बना लेते हैं, तो तिसवरी को बनाने के लिए मैंने यहां पर प्लास्टिक शिट लिया है, अब उस पर छोटी-छोटी सी तिसवरी बना लेनी है, इस तरह से, आप इस तरह से, या तो हाथ स बनाईए या आप इसे कोन बना के भी बना सकते हैं, कोन आप दूद के पैकेट से बना लीजे, या आपके पास नमक का पैकेट हो, दाल का पैकेट हो, कोई भी पैकेट खाली हो, आप उससे कोन बना लीजे, कोन से आप काफी जिली बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे हाथ से बना रही हूं, तो सारी तिसौरी को इसी तरह से बना लेना है, और ये देखे, यहां पर मैंने सारी तिसौरी को बना लिया है, अब इस तिसौरी को दो से तीन दिन कड़क धूप में सुखा लेना है, यहां पर ये तिसौरियां 3-4 गंटे बिल्कुल अच्छे से कड़क धू इनका साइड चेंज करके अभी इनको सुखने देंगे, कम से कम 2 दिन कड़क धूप में इनको तुरूर से सुख जए है तो सुखने के जाए कि इन तुरीयों के सुखने के बाद मिलते हैं और 3 दिейств Goreी एकदम अच्छे से सुख गई है आप इसका आवाज सुन पा रहे होंगे बिल्कुल क्रिस्पी सी आवाज आ रही है आप तीन दिन चार दिन इसको अच्छे से सुखा लीजे जब तक यह तिसोरी जो है वह अंदर तक ना सुख जाए और यह देखें किती सॉफ्ट तिसोरी बनके रेडी हुई है यह देखें मैं अब बता देती हूँ इसे फ्राई किस तरह से करना है तो तीसोरी को फ्राई करने के लिए कड़ाई गरम करने के बाद उस पर थोड़ा सा तेल अड़ करेंगे एक बड़ा चमच लिया है मैंने यहाँ पर अच्छे सा गरम कर लेना है तेल का जो कॉंटिटी है वो काफी कम लगता है मैंने यहाँ पर तेल एड़ किया है आप देखिएगा इसमें से भी काफी सारा तेल बच जाएगा तो तेल गरम करने के बाद इसमें एड़ कर देंगे यह तीसोरी और स्लो टू मेडियम गैस पर इन तीसोरी को फ्राई कर लेना है जिसे फिसोरी जो है वो जाएंगे और दूसरी साइड से यह कम फ्राई हो लिए और यह देखिए शुरू में फ्राई करते समय यह थोड़ा तेल एबसर निकल जाता है और फ्राई होने का इंडिकेशन यह है कि इनका कलर जो है वो गोल्डन कलर हो जाता है शुरू में जब आप डालते हैं तब यह पिंग कलर के रहते हैं और जैसे यह फ्राई हो जाएंगे इनके उपर हलकी सी गोल्डन सी कोटिंग आ जाएगी जैसा कि आपको वीडियो में दिखाई पढ़ रहा होगा यह देखे इस तरह से एक साइड सी यह गोल्डन साई हो गया है तो बस अभी गैस को आफ कर देंगे औ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं अगर अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा साथ में चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हां नोटिफिकेशन वेलकॉन करना बिलकुल ना भूलिएगा थैंक्स फॉर वाच्चिंग टेक अ बिलक ovरीयोर का अपक्राइब कि वीडियो ओड़ियो करें पयात truth